मुआ अन्याग कर दो 1. विद्यार्थी मीत्रों, बारतनी आजादी पछी, देश समक्ष उभाथायेला 2 प्रश्णों, बारतनी आजादी पछी, देश समक्ष मुख्य 2 प्रश्णों तातकालेग उभाथाया, 1. स्वतंद्र भारतनु बंधारण गड़ू 2. बिटिश प्रांतों अने साडा पात्सों करतापण वदू नानामोटा देशी राज्यों रिया सतों नू एकी करण करीने स्वतंद्र भारतनों राजकिय नवो नक्षयों तयार करवो, अने एक अखंड भारत बनावू कैबिनेट मीशन नी देशनी एकताणे खत्रामा मुक्यें तेरी दरखास्त मित्रो, आ जादीनी पूर्बसंध्याये देश बै विभागोंमा महेचायलो हतो भारतनी मुलाकाते आवेल कैबिनेट मिशननी जुदी-जुदी दर्खास्तों मा एक दर्खास्त एवी हतीके जे देशनी एकताने अने विभार जनने उत्ते जनापे एवी दर्खास्त हतीके पंदर ओगस्ट ओगनीस सुन्तालिस पछी जे देशी राज्यो रिया सतोनी स्वतंत्र रहवू होय तो ते रही शके छे बे स्वतंत्र राष्ट्रो अस्तित्वमा आवता तेमा जोडावू, किना जोडावू, तेनो तेओ नीणै करी शक्षे बिटिश चरकारे एरिस पश्ट्रता करीके, पंदर मी ओगस्ट ओगनीस सुन्तालिस पछी एवा राज्यो नी स्वतंत्र रताना रक्षण नी कोई जवाबदारी बिटिश चरकारनी रहशे नहीं देशी राज्यो नू एकी करण मित्रो, भारत नी आजादी शमये देश मा नाना मोटा कूल 562 जितला देशी राज्यो हता, जे भारत ना चठा भाग मा छवायला हता जेनी वस्ती देश नी कूल वस्ती ना लगबग 1-4 तांस भाग जितली हती आ राज्यो भारत मा न जोडाय तो भारत नी एकता, अखंडितता, स्थीरता अने सलामती माटे बयंकर जोखम उबू थाए भारत ना ते समय ना गुरू मंत्री, सरदार पटेल अने गुरू खाता ना सचीव, वीपी मैनने देशी राज्यो नू एकी करण करी, तेमने भारतिय संग साथे जोडवानी कामगीरी सौपी तेमने देशी राज्यो माटे जोड़ान खत तैयार करियू सरदार पटेले देशी राज्यो ने अपिल करी के, तेमना शाशन हेठर नी प्रजा अने भारतिय संग ना हीत मा तेओ पोताना राज्यो नो स्वेच्छाए त्याग करे अने एक मजबूत अखंड अने समरुत भारत नो पायो नाखवामा पोतानो सहकार आपे, उपरांत तेमना हको हीतो ना रक्षन नी पण सरदार पटेले खातरी आपी पंदर्मी अगस्ट ओगणी स सुर्टालिस ना रोज जम्मु काश्मीर, जुनागड अने हैदराबाद ना साशको सिवाई बधाज राजाओ भारतिय संग साथे जोडाण खत पर हस्ताक्षर करवानों स्विकारियो अनि एक पची एक आबधा राज्जियोरी आसतो नो भारतिय संग मा जोडाण थायू त्रवन राज्जियो जम्मु काश्मीर, जुनागड, हैदराबाद ना जोडाण ना प्रश्णो जुदी रेते उकेलवामा आव्या जुनागड ने लश्करी कार्यवाही तेमज लोकोनी इच्छावडे भारतिय संग साथे जोडी देवामा आव्यू हैदराबाद ने पोलिस पगलू भरी ने भारतिय संग साथे जोडी देवायू सरदार पटेले निजामने तेमना हितोना रक्षण नी बाय धरी आपी आज़ादी बाद पाकेस्ताने जम्मो कास्मीर पर आक्रमन कर्यू कास्मीर नो रक्षण कर्वा भारत सरकानी मदद मेडवा राजा हरी सिहे तातकालीक जोडान खत पर शही करी जम्मू कास्मीर ने भारतिय संग साथे जोडी दिदू आ रिते देशी राज्योना एकी करणनी गंबिर समश्याव उकेलवामा आवी अने भारतिय संग साथे जोड्या राजा हरी सिहने आज़ादी पहला वाईसरोय माउंट बैटने भारत के पाकेस्तान साथे जोडाई जवानी सलाह आपी पण छेक सुधी तेमने कोईनी साथे जोडावानो नेणाई न लिदो आ दर्मियान ज़ पाकेस्ताने काश्मीर पर आक्रमन करियू आक्रमन लुटफाट अन्य अत्याचार सामी रक्षन करवा माटे राजा हरी सिहे भारतनी लश्करी मदद मांगी भारते कहिऊ के पहला जोडावन खत पर शही करो पची भारत काश्मीर नु रक्षन करवा लश्कर मोकली शके ता बड़तोब हरी शिहें जोडाण खत पर शही करी एवामा एक कालम ए हती के काईनी जोडाणनों आक्रिन एणैं परिस्थिती थाड़े पड़ता लोगमत अनुसार करवा मां आउश्य भारतिय लश्करे ततकाल काश्मीर नु रक्षन करियू पण त्याँ सुदितो पाकिस्ताने काश्मीर ना त्रिजा भाग पर कपजो जमावि दिदो पन बाकीनु काश्मीर उगरी गयू भारते पाकिस्तान विरूद राष्ट्र शंगोनी सलामती समीतीनी फरियाद करी सलामती समीती ए युद्ध विराम करवाणू कह्यू हजु आजे पण जम्मु काश्मीर राज्य ना त्रिजा भाग ना प्रदेश पर पाकिस्तान नो अंकुस छे, आ प्रदेश आपणे परत मेडवी शक्या नथे, काश्मीर नो प्रश्न भारत पाकिस्तान वच्चेना संबंधों मा आजे पण मुख्य विवाद नो मुद्दो छे, जुनागड आज्वादीना दिवशेच, जुनागड ना नवाबे पाकिस्तान साथेनु जोडान खत लखी आपईू, पाकिस्ताने पन तेने अनुमती आपई, सरदार पटेले तरतर ज तेनी सामे पगला लेवानु नक्की करियू, मुंबई मा जुनागड ना नागर कोई आरजी हुकुमत नी स्थापना करीू, साधा पोश्याक मा सज्च थयेला दड़ोए, अने उच्छाही स्वयम सेवकोई, शामर्दास गांदीना नेत्रुत्व हेठळ जुनागड सर करियू, जुनागड नो नवाब पाकिस्तान चाल्यो गयो, नवेंबर उग्णी स जुनागड मा लोकमत लेवायो, प्रचिंड वहुमती थी भारत मा भढवानी तर्फेण मा मत दर्शावयो, आम सदार पटेलनी कुनेह अने जुनागड ना नागरीकोनी प्रचंड इच्छा सकती वडे, जुनागड नो भारतिय संग मा जोड़न थयू, हैदराबाद मित्रो, भारतनी आजादी पूर्वे हैदराबादना नवाब निजामे भारतिय संग थी स्वतंत्र रहवानी महिच्छा प्रगट करी भारते निजाम में समझाव्यू के हैद्राबाद चारे बाजु भारतिय संगोथी घेरायेलू छे, माटे एक स्वतंत्र राज्ये तरीके टाकी शक्षे नहीं, छता निजाम में स्वतंत्र रहवारू नक्की कर्यू। सर्दार पटेले वाटा घाटोद्वारा निजामने समझावा प्रायत्न कर्यू। तेमने निजामना सत्ता वाडाओने जनावी दिद्धू के हैद्राबाद ना लोको भारतिय संग साथे जोडावानी तीवर इच्छा धरावे छे। तेमनी इच्छा मुझब हैद्राबाद नू भारतिय संग साथे जोडाण कर्वू ए सवना हीत माँ छे। आ समय निजामना सत्ता वाडाओ ए प्रजापर त्रास गुजारवानों शरू कर्यू। लोको ने एमाथी बच्छावा माटे भारत शरकारे हैद्राबाद सामे पोलिस पगलू भरीने भारतिय संग साथे जोडी दिदू। हैद्राबाद नी जोडाण नी समगर कारवाहीमा कनैय अलाल मुनसीनी भूमी का मुख्य हती। आजादी पची पण व्यपारी मथको फ्रेंचो अने पोटोगीज ना अंकुष हेठड। मित्रो आजादी पची पण पश्ची मी साम्राज जेवाद ना रह्या सह्या आउशेशो जेवाप प्रदेशो फ्रेंचो अने पोटोगीजो ना कबजा हेठड हता। जे माँ फ्रेंचो ना अंकुष हेठड पणडी चेरी सिवाए करेई कल एटले के तमिल नाडु, माहे, केरड, या नाम, आंध्रपदेश, अनि चंद्रनगर, पस्ची मबंगाड, वगेरे प्रदेशो हता। जारे पोल्टोगीजो ना अंकुष हेठड दिव, दमण, अने गोवानों समावेश थायो हतो। पोल्टोगीजो ए अधार मीजून 1915 ना रोज सत्याग्रहियोनी धड़ पकड करी। मित्रो फ्रेंचो करता पोल्टोगीजो वधु अपकड हता। तेओ गोवाने पोल्टोगीज साम्राज्यनी प्रतिष्ठ्याना प्रतिकरूप गणता हता। आजाद थया छतां पोल्टोगीजो ना संस्थानो भारतमा चालू रहे ए भारतना लोकोथी शहन थाय तेम नहातु। समझावट अने वाटा गाटो द्वारा गोवा लिक दीव दमण भारतने सौपी देवा माटे भारत चरकारे खुब प्रयतनो करया। पण तेमा बहु सफ़डता न मड़ी। आ बाचु गोवाने भारतमा भेडवा लोक आंदोलन जोर पकडवा लाग्यू। अढ़ारमी जून 1956 मां मोटा पाया पर सत्याग्रहनों काडेक्रम योजाय। तिरंगो फरकावा बदल सेकडो सत्याग्रहियोंनी धड़ पकड करवा मावी। ओपरेशन वीजय दोस्तो पोटुगीजोना अंकुस थी मुक्त थवा भारत शरकारे गोवाने मुक्त करवा ओपरेशन वीजयनों लशकर यभियान शरू कर्यू। बारत 1956 मां सर्व भूम अने प्रजासत्ता क्रास्ट्र बन्यू। ए समय दर्मियान गोवा दीवने दमण पर पोटुगीजोनों अंकुस हतो। ए भारतने परत करवा भारत शरकारे समझावट वाटा घाटो अने सत्या ग्रहो कर्या। पन सफडता नमडी। गोवाने भारतमा जोडी देवा लोग आंदोलने जोर पकडियू। 28.1954 रोज मोटा पाया पर सत्या ग्रहनों कार्यक्रम र्योजायो। तिरंगो फर्कावा बदल सेकडो धन पकडो थाई। 22 जुलाईना रोज स्वयम सेवकोए दादरा नगर हवेली पर सत्ता जमावी अने प्रदेश सर कर्यो। 15.1955 रोज गोवा मुक्ति आंदोलन दर्मियान हजारो लोकोए गोवा दमन दीव माँ प्रवेश्वानों प्रयास कर्यो। पोलिस साथेनी अथळामणमा केटलाई शहीद थाया। वाटा घाटो, समझावट अने सत्याग्रह जेवा उपायो सफण न थता भारत सरकारे गोवाने मुक्त करवा ओप्रेशन विजय शरू करवा नेणै कर्यो। 78.1961 नी मध्यरात रिये जंडल चौद्री ना नेत्रूत्व हेठड लशकरे अभियान चलाव्यो। भारतिय दाणोए गोवा, दिव, दमण, कपजेकरी ने त्या भारत नो राष्च द्वज फरकाव्यो। फ्रेंच सरकार तेनी भारत मानी वसा हतो भारत ने स्वापी देवा तैयार थेई। दोस्तो, 2950 मा भारत सर्व भूम प्रजा सत्ताक राष्च बन्यो। ए समय भारत मा फ्रेंचोनी पंडीचेरी सहित 5 वसा हतो हती। फ्रेंचोना अंकु सेठर्ना आविस्तारोना लोकोनी इच्छा भारत संगमा भढ़वानी हती। ए माटे उग्र चडवणों शरु करी। आ चडवणने दावी देवा फ्रेंच सरकारे प्रयाशो कर्या। 2948 मा पंडीचेरी मा योज जायल एक विराट सभामा लोकोये फ्रेंचोने समय पार्खीने हिंद छोड़नु एलान आप्यो। पंडीचेरीना प्रश्णनेनु सांटीमै समाधान करवा भरत सरकारे फ्रेंचो साथे वाटा घटो शरु करी। परन्तु लोकोने संतोष न थता तरताच तेने आजहात करी भरत संग साथे जोड़वा मांगता हता। प्रेंचोना ताबा हेठळना अन्यवसा हतोना लोको एपण स्वतंत्र चडवडो शरु करी हती। ये नामना लोकोनी मुक्ती शेनाये 13 जून 156 रोज ये नामनो वहिवट पोताना हस्तक लैली दो। लोकोनो मिजाज पार्खी ने फ्रेंच सरकार ने भारतिय सरकार साथे वाटा घाटो करवानी फरच पड़ी। छेवटे फ्रेंच सरकार सहमत थाई 31 ओक्टबर 196 रोज अन्य फ्रेंच वसाहतो भारतने सुप्रत करवा मुक्ती। बंधारणनों अमल शरू थयो त्यारे भारतना राज्यो। दोस्तों, 19156 मी जानिवारी थी बंधारणनों अमल थता भारतमा अ, ब, क, ड, एम, चार वर्गो ना राज्यो हता। एक, अवर्गना राज्यो मां आंध्रप्रदेश, आसाम, बिहार, बंबे, मध्य प्रदेश, मद्राश, ओरिश्या, पंजवाब, उत्तरप्रदेश अने पस्चिम बंगाडानों समावेश थायो हतो। कुल 10 राज्यो हता। 2. बवर्गना राज्यो मां हैद्राबाद, जम्मु कश्मीर, मध्य भारत, मैसूर, पेप्सु, एदलेके पतियाला एंड इस्ट पंजव स्टेट उनियन, राजस्थान, सवराश्च, अने त्रावन कोर, कोचिन, एम, आठ राज्यो नों समावेश थातो हतो। 3. कव वर्गना राज्यो मां अजमेर, बिलासपूर, बोपाल, कुर्ग, डिलही, हिमाचल प्रदेश, कच्छ, मनिपूर, त्रिपूरा, अने विंधिय प्रदेश एमकूल 10 राज्यो नों समावेश थायो हतो। 4. डव वर्गना राज्यो मां अंदबा निको बाल टापू नों समावेश थातो हतो। आम 4 वर्गना राज्यो हता। भारतना बंधारने शरू आत्मा चौद राज्यो नी पुन्न रच्ना करी। भारतना बंधारने शरू आत्मा चौद राज्यो नी पुन्न रच्ना करी। 1. आंद्रप्रदेश 2. असम 3. बिहार 4. बॉंबे 5. जम्मु कश्मिर 6. केरल 7. मध्यप्रदेश 8. मद्रास 9. मैसूर 10. ओरिस्ता 11. पंजाब 12. राजिस्तान 13. उत्तरप्रदेश 6. पस्चिम बंगाळानो समावेस थतो हतो। आज्यादी बाट मोटा भागना राजियो नी रचना भाशाना दोरणे थै। बॉंबे प्रांतमा मराठी भाशी विस्तारो अने गुजराती भाशी विस्तारो नो समावेस करवामा आवियो। गुजरात अने महरास्ट्र एम बे राज्योनी रचना करवामा आवि। पज्जाबनी उत्तर्य आवेला पर्वतियाने हिंदी भाची विस्तारो हिमाचल प्रदेशमा बेडववामा आविया। असाम माथी नागा लोकोनी बहुमती धरावता विस्तारो नी रचना करवानो सिकारवामा आवियो। केंद्र शाषित विस्तार मनिपूर अने त्रिपूराने राज्योनो दर्रज्यो आपवामा आवियो। भारतनी उत्तर पूर्वदिशामा असाम उप्रांत नवा छो राज्योनी रचना करवामा आवि। मुंबय अने पंचाब आ बे राज्योनी रचना भाशाना धुरने करवामा आवि नहती। मेगहलैनी रचना असम राज्यमा थी करवामा आवि। नागा लेंड ने 1961 मा अलग राज्यों नो दरज्य अपायो अने 1963 मा सत्तावारित्य अस्तित्व मा आवियो। भारतनी उत्तर पूर्व दिशामा आशाम उप्रांत नवा छो राज्यों नी रचना करवामा आवि। आ साथे राज्योंने साथ महनो एटलेके स्यावन सिस्टर्स तरीके ओडखवामा आवे छे। 2000 ना नवेंबर मा बिहार माथी जारखंड मध्यप्रदेश माथी 36 गड अने उत्तर प्रदेश माथी उत्तर आंचल एम 39 राज्यों अस्तित्वमा आविया। हजु आंद्रप्रदेश माथी बंगाला एटलेके तेल गणा अने महाराष्ट्र माथी विदर्भना अलग राज्योंनी मागनी चालू छे। आजे 2004 मा भारत संग ना 28 राज्यों उप्रांत दिल्ही राज्यों अने तेनु पात्नागरपन छे। छ संग शाषित विस्तारों अने एक राष्ट्रिय राजधानी विस्तार एमकुल 35 घटकोनो बनेलो छे। पहली में 1916 ना रोज गुज्रात राज्योंनी स्थापना थै। उत्तरपुर्भना राज्योंनी पून रच्ना। मित्रो भारतने आजाधी मडी त्या थी नागा जातीना लोको पोताना स्वतंत्र राज्योंनी मांगनी करता हता। आ माटे तेमना केटलाक बढवा खोर जुथो हिंसा आचरता हता। बढवा खोरी दाबी देवानो भारत चरकारे प्रयत्न कर्यों। छेवटे आसाम माथी नागा लोकोनी बहुमती धरावता विस्तारनी रच्ना करवानु स्विकारवामा आव्यो। इस सीजन 161 मा नागा लेंडने अलग राज्यों दरज्यों आप्वामा आव्यो। औने 1963 थी ते सत्तावार रित्ते अस्तित्वमा आव्यो। असमनी उत्तर पूर्व अने दक्षिन पूर्वमा रहती आधिवासी जातियों मा स्वतंत्र बनवानी तीवर लागनी प्रवतती हती। भारतनी पुर्वशर्हदे आवेला आविस्तारों मा रहती प्रजामा असंतोस्पनी लागनी उपिथाय ए संरक्षननी द्रस्तिये देशना हितमा न हतु। त्रिपुरा ने मनिपूर ने 1932 मा राज्योन दरज्यो आपवामा आव्यो। एज वर्ष मा आसाम मा थी मेगालाईनो अलग राज्यो रच्वामा आव्यो। अरुनाचल ने केंद्र शाशित विस्तार तरीके जाहर कराय। त्यार बाद 1932 सित्याशी मा अरुनाचल अने मिजो रमने राज्योनो दरज्यो आपवामा आव्यो। आम भारतने उत्तरपुर्वदीशामा आसाम उपरांत नवा छो राज्योनी रच्वना थी। आसाते राज्योने साथ बहनो इलेके सेवन सिस्टर्स तरीके ओड़कवामा आव्यो।